हेलो गाइस, आज हम लोग face value और place value के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं face value के बारे में। इसको हम लोग हिंदी में जातीय मान कहते हैं, है ना। और जातीय मान कहने का मतलब ये है कि जो भी हमारा बड़े से बड़ा नंबर दिया होगा उस बड़े से बड़े नंबर में कोई एक नंबर को पूछ लिया जाए, जैसे कि हमारे पास पाँच हज़ार चार सौ बत्तीस है, उस पाँच हज़ार चार सौ बत्तीस में आपको ये पूछा जाए कि चार का जो है face value क्या है, है ना, फोर का face value क्या है। तो ऐसे क्वेश्चन में जो है हमारा face value क्या होगा, इसके लिए हम लोग जो है देखते हैं कि हमारे पास जो सेम नंबर है, है ना, यहाँ पे जो सेम नंबर है वही हमारा face value होगा। मैंने एक एग्जांपल लिया था five thousand four hundred and thirty two। इस five thousand four hundred and thirty two में आपके फोर का face value क्या होगा, तो यहाँ पे लिखा होगा सेम नंबर लिखा हुआ है, सेम नंबर ही आपका face value है। तो फोर का face value क्या होगा, फोर होगा। अगर यहीं पे मैं आपको थ्री का face value पूछूं तो थ्री का face value क्या हो जाएगा, यहाँ पे थ्री हो जाएगा। सेम अगर टू का face value पूछूं तो टू का face value भी टू ही होगा। सिमिलरली आपके फाइव का जो face value है वो फाइव ही होगा। ठीक है, तो आगे हम लोग देखते हैं, एक छोटा सा ट्रिक है, अगर इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आता है तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन को आप लोग क्वेश्चन देख के ही आप लोग आंसर बता सकते हो। इसमें कोई भी आपका जो है टाइम लगेगा नहीं, आप दो सेकंड में आपका इस, इसका आंसर जो है टिक कर सकते हैं। ट्रिक क्या है आपका, प्रश्न ही उत्तर होगा। ठीक है, तो आपका क्वेश्चन ही आपका आंसर है। कहने का मतलब कोई भी क्वेश्चन दिया हुआ है उस क्वेश्चन को देख के आप लोग आंसर निकाल सकते हो। चलो हम लोग कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं। यहाँ पे एग्जाम्पल है आपका find the face value of five, find the face value of five in forty five thousand six hundred seventy eight। यहाँ पे आपको दूसरा क्वेश्चन जो है आगे का नंबर देखने की भी ज़रूरत नहीं है। अगर आपको पूछा जाए find the face value of five, तो find the face value of five कहने का मतलब फाइव का फाइव ही होगा। अब आगे का नंबर देखने की ज़रूरत ही नहीं है कि कौन सा नंबर दिया है या फिर नहीं दिया हुआ है। आंख बंद करके आप इसका जो है आंसर लगा सकते हैं। अगर मैं यहीं पे जो है face value ऑफ फोर पूछूँ तो face value ऑफ फोर क्या हो जाएगा, four. Face value of six पूछें तो face value ऑफ सिक्स क्या हो जाएगा, six. Face value of seven क्या हो जाएगा, seven. And face value of eight क्या हो जाएगा, एट हो जाएगा। तो जो भी नंबर आपका गिवन है वही नंबर आपका face value होगा। तो ट्रिक याद रखना, क्वेश्चन ही आपका आंसर है। तो क्वेश्चन ही अगर आपका आंसर है तो आपको नंबर भी देखने की ज़रूरत नहीं है। जो भी आपको क्वेश्चन पूछा, find the face value of eight, so answer is eight. अगला है आपका place value, है ना। place value को हम लोग जो है हिंदी में sthaniya man कहते हैं। और कभी-कभी हम लोग जो है किसी के नाम से, जैसे किसी की शादी हो गई तो शादी होने के बाद किसी के नाम को हम लोग जो है नाम से नहीं पुकारते हैं और उसके जगह से पुकारते हैं ना। जैसे कि कोई रायपुर से हो गया तो उसको क्या बोल देते हैं, रायपुरिया, जैसे को कोई बिलासपुर से हो गया तो बिलासपुरिया, है ना। तो ऐसे में हम लोग जो है उसके प्लेस के वैल्यू से उसको पहचानते हैं, है ना। एक गाना आया था कि ते बिलासपुर हिन और मैं रायपुरिया, वैसे ही उसके प्लेस के वैल्यू से हम उसको पहचानते हैं। तो अगर कोई भी नंबर आपके मैथमेटिक्स में दिया होगा तो वो कौन से प्लेस पे है, उस प्लेस पे हम लोग डिफाइन करेंगे कि वो आपका जो है placevalue क्या होगा। कैसे placevalue कुछ कुछ हमारे पास होते हैं, जैसे कि आपका वंस होता है, जैसे जिसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं इकाई, दहाई, सैकड़ा, हज़ार, दस हज़ार, है ना। इंग्लिश में उसी को ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh बोलते हैं, है ना। तो उसके placevalue से हम लोग जो है ईजिली उसका आंसर जो है डिफाइन कर सकते हैं। जैसे कि हम लोग सेम क्वेश्चन लेके चलते हैं, हमारे पास सेम था, आपके पास four five four three two, है ना, five thousand four hundred thirty two. इसमें अगर मैं facevalue की बात करता था तो वहाँ पे आपका facevalue फोर ही होता था, लेकिन अगर उसी के जगह पे मैं यहाँ पे placevalue की बात करूँ तो placevalue कौन से प्लेस पे है, यहाँ पे देखो फर्स्ट होगा आपका इकाई, दहाई, सैकड़ा, है ना, वंस, टेंस एंड हंड्रेड। तो यहाँ पे आपका जो है कौन से प्लेस पे है, आपके कौन से प्लेस पे है, हंड्रेड प्लेस पे है। तो आपका क्या हो जाएगा आपका आंसर, यहाँ पे आप फोर लिख लो और फोर के बाद यहाँ पे थर्टी टू दिया हुआ है उसको आप लोग जो है दो जीरो लगा लो, तो ये हो जाएगा आपका placevalue. आपका फोर का placevalue क्या होगा, फोर हंड्रेड। यहीं पे अगर थ्री का placevalue पूछा जाए तो थ्री का placevalue क्या होगा, एक थ्री और उसके आगे वन संख्या है तो उसको क्या लगा दो, एक जीरो, तो थर्टी हो जाएगा। चलो इसके लिए भी ट्रिक दिया हुआ है यहाँ पे। यहाँ पे इसका ट्रिक क्या होगा, पूछे गए संख्या के बाद जितने नंबर हैं उतना आपको क्या करना है, जीरो लगाना है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान से देखिए। यहाँ पे पूछे गए जो संख्या है उसके बाद जितने भी नंबर दिए होंगे उतना ही आपको क्या कर देना है, जीरो लगा देना है। जैसे कि आपके पास एक क्वेश्चन है यहाँ पे, find the place value of five in forty five thousand six hundred seventy eight. कैसे करना है यहाँ पे, बहुत इजी है। जो भी आपका नंबर है उसके बाद जितने आपके संख्या है, कितने संख्या है आपके यहाँ पे, one two and three, one two and three, तो आपको कितना जीरो लगाना है, वन टू एंड थ्री। वो नंबर को तो आपको लिखना ही है और उसके बाद उतने ही आपको क्या करने हैं, जीरो लगाने हैं। तो ये होगा आपका आंसर। यहीं पे अगर मैं फाइव के जगह पे सिक्स पूछता तो आपको क्या करना होता, सिक्स को लिखना होता और सिक्स के बाद कितनी संख्या है, दो है, तो आप क्या करो उतने ही नंबर के जीरो लगा दो, सिक्स हंड्रेड आपका हो जाएगा आंसर। तो ये है आपका face value और placevalue और दोनों में डिफरेंस और दोनों को फाइंड आउट करने का ट्रिक। दोनों को फाइंड आउट करने का ट्रिक जो है याद रखिएगा, क्योंकि आप क्वेश्चन देख के इसका आंसर निकाल सकते हैं। चलो एक दो क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं इससे रिलेटेड।
पहला क्वेश्चन है आपका, find the difference between face value and place value of eight in thirty five thousand eight hundred twenty nine. Question है आपका, आपको जो है डिफरेंस निकालना है thirty five thousand eight hundred twenty nine में से आपके एट का जो है place value और facevalue के बीच डिफरेंस निकालना है। तो करना क्या है, सबसे पहले हम लोग जो है place value निकाल देंगे। place value क्या होगा, एट लिख लो पहले, उसके बाद कितने संख्या है एट के बाद, वन और टू, तो वन और टू आपको यहाँ पे जीरो लगा देने हैं। फिर क्या करना है, माइनस, उसके बाद आपको क्या करना है, face value. face value का ट्रिक क्या था, जो क्वेश्चन है वही आंसर होगा, that means जो नंबर है वही आपका क्या होगा, आंसर होगा। तो ये हो जाएगा आपका एट। अब आपको क्या करना है, एट हंड्रेड में से आपके एट को माइनस करना है, तो क्या हो जाएगा आपका आंसर सेवन नाइन टू। कहने का मतलब सेवन हंड्रेड नाइन्टी टू आपका आंसर है, सी आपका आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे जो सी दिया हुआ है ऑप्शन, ये आपका आंसर हो जाएगा। चलो अगला क्वेश्चन क्या है, what is the sum of the place value of five in the number, okay, five eight four three five six. यहाँ पे दो फाइव दिए हुए हैं और दोनों फाइव के आपको सबसे पहले place value ले लेना है, उसके बाद place value लेने के बाद दोनों को सम करना है, है ना। तो मैं आपको इससे भी सिंपल ट्रिक बता देता हूँ। यहाँ पे आपको क्या करना होगा, फाइव के place value का आपको सम निकालना है। तो आपको क्या करना है, आपके फाइव को जो है जहाँ जहाँ पे फाइव दिया हुआ है उस फाइव को तो आपको लिखना है, बाकी जितने भी अदर नंबर दिए होंगे उसके जगह पे आपको क्या लगा देना है, जीरो लगा देना है। जैसे कि फाइव के बाद एट दिया हुआ है तो जीरो, उसके बाद फोर दिया हुआ है तो जीरो, उसके बाद थ्री दिया हुआ है तो जीरो, फिर आपका फाइव है तो फाइव को तो लिखना ही है, उसके बाद सिक्स दिया हुआ है तो जीरो। तो ये हो जाएगा आपका आंसर। कौन से ऑप्शन में है, डी ऑप्शन में है। तो ये हो गया आपका आंसर, आपका five zero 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 five zero. ठीक है, तो ये हो गया आपके face value और place value से रिलेटेड क्वेश्चन। गाइस ऐसे ही आपको मैथमेटिक्स और अन्य सब्जेक्ट से रिलेटेड आपको जो है जानकारियाँ मिलती रहेगी, तो इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को आप प्रेस कीजिए। Thank you.